हेलो दोस्तों, welcome back to my YouTube channel Desi Profit Talks. और आज हम बात करने वाले हैं, एक सब्सक्राइबर ने हमसे कमेंट करके पूछा है कि उनको Bank of Baroda से 20 लाख का Home Loan चाहिए 20 सालों के लिए, तो उनका मंथली ईएमआई जो है वो कितना बनेगा और क्या इंटरेस्ट रेट इतने समय चल रहा है Bank of Baroda में Home Loan के लिए और कौन-कौन सी स्कीमें चल रही हैं, तो इन सब के बारे में हम देखेंगे। और आपको कुछ ऑफर्स अगर चल रहे होंगे Bank of Baroda home loan के लिए तो वो भी हम आप आज आपको बताएंगे। तो इन सब की बात करेंगे हम इस वीडियो में। तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा। इस चैनल पर हम आपको credit card, home loan, personal loan, car loan, two wheeler loan से रिलेटेड इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन लेके आते रहते हैं। तो चलिए आइए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम चलते हैं कि देख लेते हैं Bank of Baroda का जो Home Loan का इंटरेस्ट रेट है कि उसकी स्टार्टिंग किससे हो रही है। तो जो इसका इंटरेस्ट रेट चल रहा है वो चल रहा है 6.90% से यहाँ पे स्टार्टिंग है और जो मैक्सिमम जाता है 8.60% तक। यहाँ पे लोन अमाउंट आपको 20 करोड़ तक का आप यहाँ पे Home Loan ले सकते हो आराम से। टेन मैक्सिमम टेन्योर आप 30 सालों के लिए यहाँ से लोन के लिए अप्लाई कर सकते हो। प्रोसेसिंग चार्जेस लगेंगे आपके 0.50% लगेंगे आपके लोन अमाउंट का, जो कि मिनिमम होंगे पिचासी सौ रुपये और मैक्सिमम जाएगा जो पंद्रह हज़ार रुपये। फिर और नीचे चलते हैं तो कुछ यहाँ पे और इन्फॉर्मेशन दी गई है, कुछ स्कीमें दी गई हैं। जैसे तो Bank of Baroda housing loan and home improvement loan, ये आपके लिए होता है जैसे आप कोई नया घर खरीद रहे हो या अपने घर में रेनोवेशन करवा रहे हो और या तो आप अपने घर को एक्सपेंड करवा रहे हो, तो उसके लिए आप इस स्कीम के तहत आप यहाँ पे लोन ले सकते हो। तो यहाँ पे जो फॉर सैलरीड इंडिविजुअल अगर कोई अप्लाई करेगा तो उसका इंटरेस्ट रेट जो होगा 6.90 से 8.25% तक होगा। और वहीं फॉर नॉन सैलरीड इंडिविजुअल जो कोई अपना बिजनेस वगैरह करते हैं तो उनका 7% से 8.35% तक यहाँ पे उनको इंटरेस्ट रेट पर मिलेगा। फिर यहाँ पे बड़ौदा Home Loan advantage यहाँ पे इसका भी दिया हुआ इंटरेस्ट रेट, अगर आप 75 लाख तक का लोन ले रहे हो तो आपको 6.90 टू 8.35 का मिलेगा और अगर आप 75 लाख के ऊपर ले रहे हो तो आपको 7.15 टू 8.60 तक का यहाँ पे इंटरेस्ट रेट देना पड़ सकता है। फिर बड़ौदा top-up loan है, यहाँ पे आपको 7.75% टू 9.60% पर इंटरेस्ट रेट पर Home Loan मिलेगा। अब कुछ टॉप बैंक्स हैं जिनसे हम कंपैरिजन देख लेते हैं Bank of Baroda home loan का क्या इंटरेस्ट रेट चल रहा है। तो अगर आप 30 लाख तक का लोन लेते हो तो Bank of Baroda आपको 6.90 टू 8.40% पर देगा। वहीं स्टेट बैंक आपको सिर्फ 6.65 टू 7.65% पर यहाँ पे अगर आप 30 लाख का तक का लोन ले रहे हो तो मिल जाएगा। एचडीएफसी से 7% टू 8.45%, एक्सिस बैंक 7% से स्टार्टिंग है जो कि 11.90% तक गया है। आईसीआईसीआई बैंक आपको 7.10 टू 7.95% पर देगी। वहीं कोटक महिंद्रा बैंक आपको 7% से यहाँ पर Home Loan की स्टार्टिंग होगी। पीएनबी हाउसिंग फाइनेंस आपको 6.75 टू 12% के अराउंड दे देगी। वहीं पंजाब नेशनल बैंक है 6.95 टू 8.35% पर है। यूनियन Bank of India आपको 6.90 टू 8.65% है।
I D F C first bank आपको seven point one zero percent से यहाँ पर Home Loan की स्टार्टिंग होगी। L and T housing finance, अगर आप किसी फाइनेंस कंपनी से भी Home Loan लेना चाहते हो तो यहाँ पे कुछ फाइनेंस कंपनी दी गई हैं जिनके इंटरेस्ट रेट, जो Home Loan के इंटरेस्ट रेट है वो काफ़ी कम है, तो इनकी स्टार्टिंग होती है six point seven five to seven point seven five percent. वहीं बजाज हाउसिंग फाइनेंस कंपनियाँ हैं जो आपको six point seven six five percent से ही स्टार्टिंग हो जाती है और यहाँ पे आपको मिनिमम पेपर वर्क करना पड़ता है। गोदरेज हाउसिंग फाइनेंस अब six point nine five nine four to nine point nine nine percent पर यहाँ मिलेगा। टाटा कैपिटल आपको सेवन पॉइंट वन फाइव से यहाँ पे स्टार्टिंग और L I C housing finance आपको six point nine zero to eight percent के अराउंड यहाँ पे Home Loan पर इंटरेस्ट रेट देगी। अब हम लोग नीचे चल लेते हैं, processing fees देख लेते हैं, कुछ जो स्कीमें चल रही हैं Bank of Baroda की। तो Baroda housing loan and home improvement loan अगर आप लेते हो, अगर आप 50 लाख तक का लोन लेते हो तो आपकी पॉइंट फाइव जीरो परसेंट यहाँ पे लोन अमाउंट का आपका processing fees देनी पड़ेगी, जो मिनिमम पिचासी सौ होगी और मैक्सिमम पंद्रह हज़ार तक जाएगी। और अगर आप 50 लाख के ऊपर का लोन ले रहे हो तो आपकी जो processing fees होगी वो पॉइंट टू फाइव परसेंट लगेगी, जो आपके लोन अमाउंट का यहाँ मिनिमम आपकी पिचासी सौ रुपये होगी और मैक्सिमम आपकी पच्चीस हज़ार तक जाएगी। फिर यहाँ पे अगर आप Baroda top up home loan ले रहे हो तो आपकी जो processing fees लगेगी वो पॉइंट थ्री फाइव परसेंट लगेगी, जो कि मिनिमम पाँच हज़ार होगी और मैक्सिमम बारह हज़ार पाँच सौ होगी। फिर Home Loan टेक ओवर है आपको फ्लैट, यहाँ पे आपको पिचासी सौ रुपये की यहाँ पे processing fees देनी पड़ सकती है। प्री अप्रूव्ड Home Loan आपको point two five percent to point five zero percent के अराउंड मिल जाएगा, जिसमें आपको यहाँ पे processing fees आपको पिचासी सौ रुपये की देनी पड़ सकती है। फिर आप देख लेते हैं कुछ types of bank, Bank of Baroda home loan क्या क्या है। तो बड़ौदा housing loan है जो जिसका पर्पज़ ये होता है कि अगर आप कोई नया घर खरीद रहे हो, नया प्लॉट खरीद रहे हो, कोई फ्लैट वगैरह खरीद रहे हो, अगर आपको जो घर है आपका आप उसको कंस्ट्रक्शन करवा रहे हो, कोई अगर आपका जो घर है उसमें जैसे ग्राउंड फ्लोर बना हुआ है सिर्फ, तो उसमें फर्स्ट फ्लोर बनवाना है, एक्सपेंड करवाना है, तो उसके लिए आप ये बड़ौदा housing loan से लोन ले सकते हो। लोन अमाउंट यहाँ पे आपको एक करोड़ से बीस करोड़ तक का मिल जाएगा। फिर ये, ये जो होता है ये मुंबई में जैसे आप यहाँ पे बीस करोड़ तक का ले सकते हो। अदर मेट्रो सिटी हैं जैसे दिल्ली, बेंगलोर, इनमें आपको यहाँ पे साढ़े सात लाख तक का, साढ़े सात करोड़ तक का यहाँ पे Home Loan ले सकते हो। अर्बन एरियाज जो है वहाँ पे तीन करोड़ का ले सकते हो। सेमी अर्बन और रूरल एरियाज में आप एक करोड़ का ले सकते हो। और चंडीगढ़, पंचकुला और मोहाली में आप यहाँ पे पाँच करोड़ तक का यहाँ पे Bank of Baroda आपको लोन प्रोवाइड कर देगी। तो यहाँ पे एल टी वी जो रेशियो है, लोन टू वैल्यू रेशियो है, जैसे अगर आप मान लीजिए तीस लाख का Home Loan ले रहे हो, मान लीजिए अगर आप तीस लाख तक का Home Loan ले रहे हो तो उस पर नब्बे परसेंट तक ये आपको यहाँ पे लोन प्रोवाइड कर देंगे। मान लीजिए आप तीस लाख की कोई ज़मीन खरीद रहे हो या मान लीजिए बीस लाख की आप कोई ज़मीन खरीद रहे हो तो उस पर आपको ये लोग अठारह लाख तक का यहाँ पे लोन प्रोवाइड कर देंगे। बाकी के जो दो लाख होंगे वो आपको अपनी तरफ से यहाँ पे देने पड़ेंगे। ऐसे ही अगर तीस लाख से पचहत्तर लाख के बीच में अगर आप लोन ले रहे हो तो यहाँ पे आपको अस्सी परसेंट यहाँ पे मिल जाएगा और यहाँ पे पचहत्तर लाख के ऊपर ले रहे हो तो आपको सेवेंटी फाइव परसेंट के अराउंड मिल जाएगा। टेन्योर यहाँ पे आप तीस साल तक के ले सकते हो। फिर आता है हम लोग नीचे चलते हैं, एलिजिबिलिटीज़ देख लेते हैं क्या क्या चाहिए होती हैं।
तो रेजिडेंट टाइप जो है नॉन इंडियन रेजिडेंस होने चाहिए या पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन होने चाहिए या ओवरसीज सिटीजन ऑफ इंडियन होने चाहिए, कोई भी हो तो आप यहाँ से Bank of Baroda के लिए Home Loan अप्लाई कर सकते हो। यहाँ एज जो चाहिए होती है वो मिनिमम 21 साल चाहिए होती है और मैक्सिमम 70 ईयर है अगर आपकी एज है तो आप यहाँ पे लोन अप्लाई कर सकते हो। एम्प्लॉय सेल्फ, ये यहाँ पे लोन आप एम्प्लॉयड हो, सेल्फ एम्प्लॉयड हो, विद रेगुलर इनकम आपकी होनी चाहिए तो आप यहाँ पे Home Loan लेने के लिए एलिजिबल हो जाओगे। फिर Home Loan टेक है, डॉक्यूमेंट्स क्या क्या रिक्वायर होंगे आपके, तो लिस्ट ऑफ कॉमन डॉक्यूमेंट्स जो रिक्वायर होंगे, तो यहाँ पर आपको एप्लीकेशन फॉर्म भरना होगा विद लेटेस्ट लेटेस्ट आपको फोटोग्राफ अपनी लगानी होगी। फिर प्रूफ ऑफ रेजिडेंस के लिए आप आधार कार्ड दे सकते हो, वोटर कार्ड दे सकते हो, passport, driving licence. Proof of age के लिए आप PAN card, Aadhaar card, voter ID card दे सकते हो। तो यहाँ पे आपको और कुछ प्रॉपर्टीज रिलेटेड डॉक्यूमेंट देना पड़ता है, तो यहाँ पे copy of approved plan and and sanction letter from the local civic authority आपको यहाँ पे देना पड़ेगा। कॉपी ऑफ एन ए परमिशन देनी पड़ेगी। सैलरी सर्टिफिकेट फ्रॉम वन और टू गारंटर्स, अगर आप कोई गारंटर लगवा रहे हो तो आपके यहाँ पे सैलरी सर्टिफिकेट उसका देना पड़ेगा। अगर गारंटर का कोई बिजनेस वगैरह है तो आपको उसकी इनकम टैक्स रिटर्न की लास्ट थ्री ईयर की यहाँ पे कॉपीज़ देनी होंगी। फिर यहाँ पे बैंक पासपोर्ट पासबुक जो है स्टेटमेंट आपको लास्ट टू ईयर का देना पड़ेगा। अगर सैलरीड एप्लीकेंट्स है तो उसको अपनी सैलरी स्लिप देनी पड़ेगी, statement showing of all deduction यहाँ पे दिखाना पड़ेगा। फिर in case of self employed applicants है, अगर कोई बिजनेस वगैरह करता है तो उसको क्या डॉक्यूमेंट चाहिए होगा, तो यहाँ पे C A certified copies of balance sheet आपको दिखानी पड़ेगी। उसके बाद प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट दिखाना पड़ेगा कि आप जो भी बिजनेस वगैरह कर रहे हो तो उसमें आपको क्या प्रॉफिट और लॉस हुआ है, तो यहाँ पे दिखाना पड़ेगा। एडवांस टैक्स चालान आपको दिखाने पड़ेंगे लास्ट थ्री ईयर के आपको। ये कुछ डॉक्यूमेंट्स हो गए जो आपको दिखाने पड़ सकते हैं। अगर आप कोई नया घर खरीद रहे हैं बिल्डर से तो कुछ अलग से डॉक्यूमेंट होते हैं वो आपको यहाँ पे ज़रूरी होते हैं, जैसे आप copy of agreement of sale, जो भी आपने जिस बिल्डर से भी ख़रीदा होगा तो उससे आपने एक एग्रीमेंट किया होगा तो उसका यहाँ पे कॉपी दिखानी पड़ेगी। एक कॉपी ऑफ रजिस्ट्रेशन रिसिप्ट, एक copy of sanction plan and sanction letter of competent authorities, फिर एक copy of N A permission, copies of receipt of payment already made, जो आपने बिल्डर को पेमेंट कर रखी होगी तो उसकी पूरी रिसिप्ट यहाँ पे आपको दिखानी पड़ेगी। उसके बाद no objection certificate from the builders in our format, ये आपको यहाँ पे दिखाना पड़ेगा। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स होगा जो आपको Home Loan के लिए दिखाने पड़ेंगे। काफ़ी डिटेल्स में हमने आपको इस बारे में बताया। तो I hope आपको वीडियो हमारा पसंद आ रहा होगा। अगर पसंद आ रहा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा। अब हम लेके चलते हैं आपको एक वेबसाइट पे। यहाँ पे आपको लगभग सारे बैंकों के जो हैं home loan, personal loan, car loan, two wheeler loan, education loan से रिलेटेड यहाँ पे इंपॉर्टेंट लिंक्स मिल जाएंगे और कुछ अगर ऑफर्स चल रहे होंगे तो वो भी यहाँ पे दिखा देगा। तो जैसे यहाँ पे आप किसी का भी चेक कर सकते हो, जैसे मुझे चेक करना है bank of Baroda home loan, तो ये देखिए bank of Baroda home loan का लिंक दिया हुआ है। यहाँ पे आप जाइएगा तो यहाँ पे आपको देखिए काफ़ी सारे आपको यहाँ से लिंक मिल जाएंगे। आपको इंटरेस्ट रेट चेक करना है, लेटेस्ट चेक करना है, कुछ Home Loan रिलेटेड क्वेश्चंस आपको पढ़ने हैं तो यहाँ पे आप क्वेश्चंस पढ़ सकते हो। ईएमआई कैलकुलेट करना है, डॉक्यूमेंट्स चेक करने हैं कि आपको इतने डॉक्यूमेंट्स चाहिए होते हैं Home Loan लेने के लिए, पर्सनल लोन लेने के लिए। कुछ रिव्यूज़ पढ़ने हैं कि अगर आप Bank of Baroda से जो लोगों ने पहले रिव्यूज़ दिए होंगे तो उनके यहाँ से आप रिव्यूज़ पढ़ सकते हो। और कुछ Home Loan रिलेटेड स्कीमें चल रही होंगी जो Bank of Baroda की, तो वो भी आप यहाँ से डिटेल में देख सकते हो। तो इस साइट का लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, एक बार यहाँ से चेकआउट करना मत भूलिएगा। अब हम लोग चलते हैं सबसे मेन काम के लिए, तो चलते हैं बेस्ट ईएमआई कैलकुलेटर पर। यहाँ पे आप अपना मंथली ईएमआई कैलकुलेट कर सकते हैं। बस आपको यहाँ पे अमाउंट डालना होगा, इंटरेस्ट रेट डालना होगा, टेन्योर डालना होगा। तो जो सब्सक्राइबर ने क्वेश्चन पूछा था कि उनको 20 लाख का Home Loan चाहिए, तो मैंने यहाँ पे डाल दिया 20 लाख का Home Loan. यहाँ पे 20 लाख का Home Loan डाल दिया। इस इंटरेस्ट रेट की जो स्टार्टिंग हो रही है वो स्टार्टिंग हो रही है 6.90% से। तो अगर आपका सिविल स्कोर जो है 750 के अबव है तो आपको जो है बैंक Lowest interest rate पर Home Loan प्रोवाइड करती है। वहीं आपका अगर सिविल स्कोर थोड़ा डाउन है तो आपको थोड़ा सा ज़्यादा इंटरेस्ट रेट देना पड़ सकता है। और यहाँ पे लोन टेन्योर मैंने 20 साल ही सेलेक्ट कर लिया। आप नीचे आइएगा तो आपका देख लिया मंथली ईएमआई बन गया कितना, आपका मंथली ईएमआई बनेगा पंद्रह हज़ार तीन सौ छियासी रुपये। टोटल इंटरेस्ट आपको पे करना पड़ेगा सोलह लाख बानवे हज़ार छः सौ सतहत्तर रुपये के आसपास। टोटल पेमेंट आपको बैंक को करना होगा छत्तीस लाख बानवे हज़ार छः सौ सतहत्तर रुपये के आसपास। फिर यहाँ आप चार्ट में देख सकते हो प्रिंसिपल लोन अमाउंट है जो आपका 20 लाख का लिया है तो वो आपका बनेगा 54.2%। वही जो टोटल इंटरेस्ट है जो आपको देना है, ये जो बनता है सोलह लाख बानवे हज़ार, ये होगा 45.8%। फिर आपको नीचे आ जाइएगा तो यहाँ पे काफ़ी डिटेल में इंफॉर्मेशन दी गई है। जैसे यहाँ पे पूरा अपना ईयरली और मंथली वाइज अपना अलग-अलग प्रिंसिपल देख सकते हो, क्या आपका प्रिंसिपल जा रहा है, क्या आपका इंटरेस्ट रेट लग रहा है, टोटल पेमेंट आप कितनी कर रहे हो हर महीने। तो यहाँ पे मई महीने में जो आपका प्रिंसिपल बनेगा तीन हज़ार आठ सौ छियासी बनेगा, इंटरेस्ट रेट बनेगा ग्यारह हज़ार पाँच सौ, टोटल पेमेंट आपको करनी होगी पंद्रह हज़ार तीन सौ छियासी। तो ऐसे आप काफ़ी डिटेल में यहाँ पे आप हर ईयरली और मंथली वाइज अपना डिटेल में यहाँ से चेक कर सकते हो। तो इस साइट का लिंक भी मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, एक बार इसको भी चेकआउट करना मत भूलिएगा। अगर आपको पर्सनल लोन का भी अगर चेक करना है तो कार लोन का भी चेक करना, तो आप यहाँ से डिटेल में काफ़ी चेक कर सकते हो मंथली ईएमआई। तो I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।